मध्यावधि मूल्यांकन Midline Assessment. दिए गए समानार्थी शब्दों को उससे संबंधित शब्द से मिलाएं। समानार्थी शब्द और इधर शब्द हैं भू, धरा, वसुंधरा, इसके मिलाएंगे हम धरती से। पवन, समीर, वायु, इसको मिलाएंगे हम हवा से। चांद, हिमांशु, सुधाकर, इसको हम चंद्रमा से मिलाएंगे। प्रश्न नंबर दो है, नीचे दिए गए तत्सम शब्दों के तद्भव रूप लिखिए। कर्ण, कान, नासिका यानी नाक, ग्रीवा यानी जिह्वा, अक्षी यानी आँख, हस्त यानी हाथ, अग्नि यानी आग। प्रश्न नंबर तीन, संयुक्ताक्षर इस युग्म शब्दों से संयुक्ताक्षर ढूंढ कर लिखें। संदर्भ, कर्तव्य, संपन्न, वक्षस्थल, श्रमिक, कार्य, पत्र, अक्षुण, ज्ञानी, क्षमा, साक्ष्य, त्रिभुज, विश्राम और निकम्मा। इसमें है संयुक्ताक्षर शब्द कृतज्ञ, वक्षस्थल, श्रमिक, पत्र, अक्षुण, ज्ञानी, क्षमा, त्रिभुज और विश्राम। प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित कथनों के लिए उनके नीचे की पंक्तियों में प्रश्न बनाइए। राम मुस्कान का पड़ोसी है, तो इसका राम किसका पड़ोसी है ये प्रश्न बनेगा। ललिता सब्जी लेने बाजार जाती है, तो प्रश्न बनेगा इसमें सब्जी ललिता क्या लेने बाजार जाती है। प्रश्न नंबर पाँच, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखें जो नियम के अनुसार होता है, नियमानुसार। जो ईश्वर में विश्वास रखता है, आस्तिक। जो पढ़ा लिखा न हो, अनपढ़। जो शर्माता बहुत है, शर्मीला। प्रश्न नंबर छः, निम्नलिखित वाक्यों में से विश्लेषण शब्द छांट कर लिखें। सीता सुंदर लड़की है, विश्लेषण विशेषण है इसमें सुंदर। वह तेज दौड़ता है, विशेषण है इसमें तेज। सातवां, नीचे दिए गए वाक्यों को शुद्ध करके लिखें। राम अपने विद्यालय गई, तो राम अपने विद्यालय गया। वह तेज दौड़ती हुई पास आया, वह तेज दौड़ता हुआ पास आया। दिए गए शब्दों को छांट कर उचित स्थान पर लिखिए। प्रसन्नता, स्नेह, रमेश, लालच, बालक, सूरज, गरीबी, सीता, बाहर, होली, पुस्तक और नदी। इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी रमेश, सूरज, सीता और होली। जातिवाचक होगा बालक, पुस्तक,
जबरदस्ती ले जा।
नदी, बाहर। भाववाचक संज्ञा है प्रसन्नता, स्नेह, लालच और गरीबी। नौवा है देखो, समझो और लिखो। मिठाई को मिठाइयाँ, टोली का टोलियाँ, माला का मालाएँ, सभा का सभाएँ, चीज़ का चीज़ें, औरत का औरतें, पैसा का पैसे, वादा का वादे।
प्रश्न नंबर दस है, दिए गए शब्दों के उचित उपसर्ग लगाकर नए शब्द बनाएं। जोर का कम लगाना यहाँ कमजोर। देश के हम स्व लगाएंगे स्वदेश। पुत्र के सु लगाएंगे सुपुत्र। धन का हो जाएगा निर्धन। ग्यारहवा, नीचे कुछ प्रत्यय दिए गए हैं, उनको उचित शब्दों के साथ लगाकर नए शब्द बनाइए। या को गुड़िया, वान का बनेगा धनवान, शाली का प्रतिभाशाली, ई से बनेगा धनी। बारहवा है, नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। राजा रवि वर्मा भारत के ख्याति प्राप्त चित्रकार थे। उनका जन्म केरल के एक छोटे से गांव में हुआ। उन्होंने भारतीय पौराणिक कथाओं पर चित्रों का निर्माण किया। इनके चित्रों में पौराणिक नायिकाएं ही मुख्य विषय रही हैं। इन्होंने दुष्यंत, शकुंतला, नल, दमयंती एवं महाभारत कथाओं पर विशेष चित्रकार्य किया है। हंस दमयंती राजा रवि वर्मा की सबसे प्रसिद्ध कृति है। राजा रवि वर्मा एक चित्रकार ही नहीं अपितु एक देशभक्त भी थे। इनका देहावसान 2 अक्टूबर 1906 को हुआ था। राजा रवि वर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? तो केरल के एक छोटे से गांव में हुआ। इनका सबसे प्रसिद्ध चित्र था हंस दमयंती। गद्यांश में से कोई एक वाक्य छांट कर लिखिए जिसमें संबंध बोधक शब्द का उपयोग किया गया हो। तो उनका जन्म केरल के एक छोटे से गांव में हुआ, तो यहाँ के आ जाएगा संबंध बोधक। देवासान किन दो शब्दों के मेल से बना है? देह प्लस अवसान। तेरहवा प्रश्न है, स्वयं को राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सिरोही कक्षा नौ की छात्रा मानते हुए शुल्क मुक्ति हेतु प्रधानाचार्य को प्रार्थना पत्र लिखें। सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सिरोही, विषय शुल्क मुक्ति चाहने हेतु महोदय जी, उपयुक्त विषय अंतर्गत निवेदन है कि कक्षा नौवीं की छात्रा हूँ, मेरे आर्थिक स्थिति दयनीय है, अतः मुझे शुल्क मुक्ति प्रदान करने का कष्ट करें। धन्यवाद। आपकी आज्ञाकारी शिष्या, कक्षा नौ। ये था Midline Assessment मध्यावधि मूल्यांकन। स्क्रीन पर जो प्लेलिस्ट का चित्र दिख रहा है उसमें हमने सभी कार्यपत्रक के हल डाल रखे हैं। यहाँ से आप सभी के हल एक साथ भी देख सकते हैं। हल अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।